आज की इस कक्षा में हम सिंपल इक्वेशन अर्थात सरल समीकरण के प्रश्नावली 12.1 के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। आ, पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से समीकरण को छांटिए। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि समीकरण किसे कहते हैं। समीकरण ऐसा प्रतिबंध होता है जिसमें दोनों पक्ष का मान बराबर होता है। तो आइए हम इस क्राइटेरिया पर एक एक करके सभी की जांच करते हैं। ए नंबर है टू एक्स प्लस फाइव छोटा है एक से, तो चूंकि ये दोनों बराबर नहीं हो रहा है तो ये समीकरण नहीं है। बी नंबर है three x minus two equal to twelve. यहां हम देख रहे हैं कि दोनों पक्ष बराबर है, चूंकि बराबर का चिन्ह दिया हुआ है तो यह समीकरण है। ठीक इसी तरह से सी नंबर भी हमारा समीकरण होगा। डी नंबर हम पुनः देखते हैं तो यह है थ्री एक्स बड़ा है तेरह से, तो यहां भी दोनों पक्ष बराबर नहीं है तो यह समीकरण नहीं है। अब ई नंबर देखिए, यहां बराबर का चिन्ह है, पहले हमने देखा था बी और सी में, उसी तरह से ये समीकरण है और ये समीकरण नहीं है। तो इस तरह से हमने देखा कि इसमें बी, सी और ई ये समीकरण है। प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित कथनों के लिए एक चर वाला समीकरण प्राप्त कीजिए। तो हमें यहां एक चर वाला समीकरण प्राप्त करना है। पहला नंबर प्रश्न है, P के दुगने में तीन जोड़ने पर तेरह प्राप्त होता है। तो यहां जिस तरह से लिखा हुआ है बस वैसा करते जाएंगे तो हमें समीकरण प्राप्त हो जाएगा। तो हमारा अभिष्ट समीकरण होगा P के दुगने में, P का दुगना अर्थात 2p। अब इसमें कितना जोड़ना है, तीन जोड़ना है, जोड़ देते हैं तीन प्लस थ्री, और प्राप्त कितना हो रहा है, बराबर तेरह। यही हमारा अभिष्ट समीकरण है। अब प्रश्न संख्या दो, दो लगातार विषम संख्याओं का योगफल बत्तीस होता है। तो मान लिया कि पहली विषम संख्या बराबर टू एन प्लस वन। यहां n एक पूर्ण संख्या है तो लगातार दूसरी संख्या, लगातार दूसरी विषम संख्या, सॉरी लगातार दूसरी विषम संख्या, तो ये क्या होगी, two n plus one plus two. क्योंकि अगर हम आ, कोई विषम संख्या पांच लेते हैं तो अगली विषम संख्या हमारी सात होगी, तो इस पांच में हम दो जोड़ेंगे तो सात प्राप्त होगा। इसलिए अगर हमारी पहली विषम संख्या टू एन प्लस वन है तो इसमें हमने दो जोड़ा तो दूसरी आ, अगली दूसरी अगली जो संख्या होगी विषम संख्या होगी तो वो होगी two n plus one plus two. इसलिए जो अभीष्ट समीकरण होगा, इसलिए अभीष्ट समीकरण ये हो जाएगा, आ, लगातार का योग है तो हमने जोड़ दे रहे हैं हम, आ, ये पहली संख्या होगी, पहली विषम संख्या, और ये दूसरी लगातार दूसरी आ, उसके बाद वाली two n plus one plus two, और ये जोड़ने के बाद हमारा आ रहा है बत्तीस। तो ये हम ब्रैकेट हटा रहे हैं, two n plus one plus two n plus one plus two equal to बत्तीस, या टू एन और टू एन फोर एन हो गया, plus one plus one plus two यानी four equal to thirty two. यही हमारा अभीष्ट समीकरण आ गया। प्रश्न संख्या तीन, x एक संख्या है जिसमें तीन घटाने पर सत्रह प्राप्त होता है। आ, तो अभीष्ट समीकरण हमारा होगा x एक संख्या है जिसमें तीन घटाने पर, तीन हम घटा दे रहे हैं, घटाओ तीन, कितना प्राप्त हो रहा है सत्रह, इक्वल टू सत्रह। यह हमारा समीकरण आ गया। अब प्रश्न संख्या चार देख रहे हैं, एक संख्या y के दुगना में से सात घटाने पर तेरह प्राप्त होता है। तो हमारा अभीष्ट समीकरण होगा, अभीष्ट समीकरण ये होगा हमारा x आ, एक संख्या y, y के दुगने में, तो दुगना कर देते हैं y का 2y, y के दुगने में से सात घटाने पर, चलिए सात घटा दे रहे हैं, क्या प्राप्त हो रहा है तेरह, इक्वल टू तेरह। चलिए आप प्रश्न संख्या पांच, सलमा रूही से पांच वर्ष बड़ी है, दोनों के उम्र का योगफल सत्ताईस वर्ष है। तो इसमें छोटी कौन है? रूही। तो इसे हम मान लेते हैं, मान लिया मान लिया कि रूही की उम्र बराबर एक्स वर्ष। इस तरह के प्रश्न में जो जिसका उम्र छोटा होता है उसे ही हम मानते हैं। तो सलमा की उम्र क्या होगी? इसलिए सलमा की उम्र, सलमा रूही से पांच वर्ष बड़ी है, यानी सलमा का उम्र हो जाएगा x plus five. और अभिष्ट समीकरण हमारा तब क्या हो जाएगा? यह कह रहा है दोनों की उम्र का योगफल योगफल सत्ताईस वर्ष है। चलिए दोनों की उम्र को जोड़ देते हैं, x plus x plus five, दोनों का उम्र जोड़ किया, ये हो जा रहा है सत्ताईस, अर्थात x plus x हो गया two x plus five equal to ये सत्ताईस। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित समीकरणों को हल कीजिए। पहला प्रश्न है x minus five equal to seven. आइए इसे हल करते हैं। हमें हल करने में यह देखना है हल करने का अर्थ क्या होता है। हल करने का यह अर्थ है कि जो आ, हमारा चर है इस समीकरण में, इसका मान ज्ञात करना। तो यहां चर है हमारा है x है, तो हमें ऐसा करना है कि बाईं ओर सिर्फ चर रह जाए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहां माइनस फाइव है तो हम दोनों ओर इस बराबर चिन्ह के दोनों ओर बायां पक्ष और दायां पक्ष में पांच जोड़ देंगे। तो हमने आ, दोनों ओर पांच जोड़ दिया, बायां पक्ष में भी पांच जोड़ा और दायां पक्ष में भी पांच जोड़ा। तो हम देख रहे हैं कि ये माइनस फाइव और ये प्लस फाइव ये कैंसिल हो गया, यहां बच गया एक्स, और ये सात जोड़ पांच बारह हो गया। तो ये हमारा एक्स का मान आ गया बारह। B number y plus three equal to ten. ठीक ए नंबर की तरह हम यहां पुनः करेंगे। तो यहां प्लस थ्री है तो हम दोनों ओर माइनस थ्री कर देंगे, यानी तीन घटा देने हैं बायां पक्ष से भी और दायां पक्ष से भी। तो ये बायां पक्ष में हमारा ये प्लस थ्री और माइनस थ्री कैंसिल हो गया, तो हमारा आ गया y equal to सात।
C number three x minus four is equal to eleven. यहां पुनः हम दोनों ओर चार ऐड कर दे रहे हैं, यानी जोड़ दे रहे हैं। यह हमने दोनों ओर बायां और दायां में कर दिया, तो यहां ये minus four plus four cancel हो गया, तो ये हमारा आ गया three x is equal to fifteen. अब हम दोनों ओर तीन से भाग दे दे रहे हैं, थ्री एक्स बाई थ्री और ये फिफ्टीन बाई थ्री, तो ये हमारा आ गया x बराबर पांच। D number eleven minus seven m equal to two m minus sixteen. यहां हम देख रहे हैं कि दोनों ओर चर है, तो हमें चर तो सिर्फ बाईं ओर रखना है, तभी तो मान आएगा। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, आ, दोनों ओर दो एम घटा देते हैं। तो यहां हम आ, घटा दे रहे हैं टू एम, और यहां भी हम घटा देंगे दाहिने पक्ष में भी माइनस टू एम। तो इससे क्या हुआ कि ये प्लस टू एम और ये माइनस टू एम, ये कैंसिल हो गया। तो यहां हमारा आ गया ग्यारह माइनस सात एम और माइनस दो एम, ये हो जाएगा नौ m equal to minus sixteen. अब हम क्या करेंगे कि दोनों ओर से माइनस ग्यारह कर देंगे, माइनस ग्यारह इक्वल टू ये, और इधर माइनस सिक्सटीन माइनस ग्यारह, तो ये हमारा आ जाएगा, ये ये प्लस ग्यारह और माइनस ग्यारह ये कैंसिल हो गया, तो ये हो गया माइनस नौ बराबर माइनस सत्ताईस, सॉरी माइनस नौ एम। अब माइनस नाइन से दोनों ओर भाग दे दे रहे हैं, minus nine m by minus nine equal to minus twenty seven by minus nine, तो हमारा आ जाएगा m बराबर थ्री। प्रश्न संख्या E, eleven p by four equal to twenty two. आइए इसे हल करते हैं। दोनों पक्ष में हम चार से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये बायां पक्ष में हमने चार से मल्टीप्लाई किया और ये दाहिना अक्ष पक्ष में भी चार से मल्टीप्लाई किया, तो ये चार और ये चार कैंसिल हो गया, तो ये हमारा आ गया eleven p equal to eighty eight. अब एल एच एस और आर एच एस यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों में हम ग्यारह से भाग देंगे। क्यों भाग दे रहे हैं? क्योंकि ये ग्यारह को हमें कैंसिल करना है, अट्ठासी बटे ग्यारह ये।
तो ये हमारा हो गया p is equal to eight. अब F number three into x minus two is equal to thirty three. इसे सिंप्लीफाई करते हैं पहले, तो ये हो जाएगा three x minus six is equal to thirty, thirty three. अब दोनों पक्ष में हम छह जोड़ देंगे। ये हमने बायां पक्ष में छह जोड़ दिया और ये हमने दायां पक्ष में छह जोड़ दिया, तो ये माइनस सिक्स और प्लस सिक्स कैंसिल हो गया, तो ये हमारा आ गया three x equal to thirty nine. अब दोनों पक्ष में हम तीन से भाग देते हैं, तो three x by three equal to thirty nine by three. तो यहां हमारा बायां पक्ष में हो गया x और दायां पक्ष में आ गया तेरह।